हेलो स्टूडेंट्स, तो अगर आप साइंस स्टूडेंट्स हो, यानी कि प्लस वन एंड प्लस टू के क्लास के आप साइंस स्टूडेंट्स हो और आपका जो सेशन है 2022-23 जो है शुरू हो चुका है, मतलब वेकेशन भी आपकी जो है ओवर हो चुकी हैं, स्कूल्स आपके खुल गए हैं, तो मैं आपको एक Study Material के बारे में बता रहा हूँ जो कि आपको Punjab Educare ऐप में से ही मिल जाएगा। ये सेक्शन आप देख सकते हो, लेट्स लर्न, जो अभी मैंने आपको स्क्रीन पे दिखाया है। यहाँ पे आप केमिस्ट्री का ट्वेल्थ का हमने एक सेक्शन खोला है जहाँ पे लेट्स लर्न लिखा हुआ है। तो ये आपको केमिस्ट्री में भी मिलेगा। अगर आप स्टूडेंट्स कॉर्नर को ओपन करके केमिस्ट्री में जाके चेक करोगे या फिर आप फिजिक्स में करोगे तो भी आपको लेट्स लर्न का एक सेक्शन, न्यू सेक्शन यहाँ पे Punjab Educare की ऐप में आपको दिखने वाला है और आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है। ये वो कैसे होने वाला है मैं आपको बताता हूँ। पहले हम देखते हैं कि ये प्लस टू के अलावा क्या हमको प्लस वन क्लास में भी देखने को मिल रहा है। तो ये देखिए, हमने प्लस वन क्लास का साइंस ग्रुप ओपन कर लिया है। तो यहाँ पे फिजिक्स अगर प्लस वन देखें हम तो यहाँ पे भी एक सेक्शन है, हमको लेट्स लर्न का एक सेक्शन हमको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पे आपको। सिमिलरली अगर आप केमिस्ट्री में चेक करोगे तो केमिस्ट्री में भी आपको ये लेट्स लर्न दिखाई देगा और बायोलॉजी में भी दिखाई देगा, मैथमेटिक्स में नहीं मिलेगा आपको। ये साइंस ग्रुप के तीन सेक्शन में देखने को मिल रहा है, twelfth physics, eleventh physics and similarly twelfth bio, eleventh bio and twelfth chemistry and eleventh chemistry में लेट्स लर्न का एक सेक्शन हम देख लेते हैं इसमें क्या है। तो हमने यहाँ पे देखा इसमें असाइनमेंट्स दी हुई हैं, वन टू फिफ्टी पेजेस हैं असाइनमेंट के, पीडीएफ्स हैं, कुछ पीडीएफ्स आपको दिए गए हैं। यहाँ पे देख सकते हो आप, ये विद डायग्राम्स सारे सेक्शन है जो ये मतलब कि यहाँ पे आपको दिए गए हैं। और ये लास्ट ईयर भी जो मतलब कि जो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनका उनको भी ये मटेरियल प्रोवाइड करवाया गया था Punjab Educare ऐप में, ये सब स्टूडेंट्स को मिला था। और आ, मैं आपको बता दूं एक्सपीरियंस है, ये देख सकते हो यहाँ पे सेशन 2022-23 लिखा हुआ है, मतलब ये फ्रेश स्टूडेंट्स के लिए जो अब ट्वेल्थ में हुए हैं। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स यहाँ पे यूनिट का नेम है और चैप्टर का नाम है electrostat charges and fields, topic electric charges. आपको असाइनमेंट नंबर वन है और ये मई में तैयार की गई है। आप देख सकते हो यहाँ पे डेट भी लिखी हुई है twenty three five two thousand twenty two, मतलब मई में ये तैयार की गई है। यहाँ पे डेफिनेशंस है जहाँ पे स्टूडेंट्स मतलब उनको बुक उठाने की जरूरत नहीं पड़ती, इसमें से ही आप अपना जो चैप्टर है, अपनी यूनिट्स हैं वो तैयार कर सकते हो। मतलब Punjab Educare ऐप में आपको ऐसा मटेरियल मिल रहा है जिसमें आपको एक्स्ट्रा कोई बुक या कोई नोट्स लेने की ज़रूरत नहीं है। आप यहीं से अपने आ, मतलब कि एग्ज़ाम्स की, फाइनल एग्ज़ाम्स की या फिर जो आपके हाउस टेस्ट होते हैं या वीकली टेस्ट होंगे उनकी तैयारी कर सकते हो। इवन के यहाँ पे सेक्शन भी बने हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस, फिलिप्स मतलब कि ट्रू फॉल्स जिसके आंसर्स दिए गए हैं आपको, थ्री मार्क्स वाले क्वेश्चंस, फाइव मार्क्स वाले क्वेश्चंस यहाँ पे आपको दिए गए हैं। ऐसा ही सिमिलरली जो है बाकी चैप्टर्स का भी है, यानी कि पूरी बुक का जो Study Material है, important topics with exercise with solutions आपको जो है Punjab Educare ऐप में मिलने वाला है। और ये अभी स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी यूज़फुल है। ये क्यों यूज़फुल है? क्योंकि अब जब आप वेकेशन के बाद जब आप स्कूल जा रहे हो, स्पेशली जो ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट्स हैं, तो उनके अभी इस मंथ जुलाई में कुछ टेस्ट होंगे ट्वेंटी मार्क्स के या ट्वेंटी फाइव मार्क्स के, तो वो टेस्ट हैं जो उनका जो Material है, मतलब उसको प्रिपेयर करने के लिए Material आपको इसी ऐप में से ही मिल जाएगा, Punjab Educare ऐप में। अगर आपने अभी तक चैप्टर जो है पढ़ लिए हैं बट आपने ये नहीं पता कि आपने जो वो टेस्ट की तैयारी के लिए मतलब कि किस तरह के क्वेश्चंस तैयार करने हैं, तो आपको यहीं से उसका Study Material मिल जाएगा, यहीं से वो पेपर्स आएंगे। इवन के हो सकता है उसके क्वेश्चंस पेपर भी बोर्ड की तरफ से भेजे जाए, जो मैं अपने चैनल पे जल्दी से जल्दी सॉल्व करने की कोशिश करूंगा जैसे ही हमारे पास वो क्वेश्चंस पेपर आ जाएंगे। I think अभी स्कूल शुरू हुए हैं, मंडे से स्टूडेंट्स हैं जो वो रेगुलरली जाना शुरू करेंगे, तो फिर एक डेट शीट भी बन के आएगी जिसमें से बताया जाएगा कि आपके वो जो है वो टेस्ट होंगे। और सिमिलरली अगर हम बात करें जो अभी टेंथ क्लास के स्टूडेंट जिनका भी रिजल्ट पेंडिंग है, वो इलेवेंथ क्लास Non Medical या Medical में एडमिशन ले रहे हैं, तो उनकी क्लासेस भी अब शुरू होने ही वाली हैं। I think आज या कल में टेंथ क्लास का रिजल्ट भी आ जाएगा, अनाउंस हो जाएगा स्टूडेंट्स के, तो फिर उनकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी। और उनके लिए यहाँ पे Study Material देखिए, यहाँ पे उनको प्रिपेयर करना है तो यहाँ पे हमने देख सकते हो आप, यहाँ पे फिजिक्स का हमने प्लस वन की जो है ये असाइनमेंट ओपन की हुई है, जहाँ पे चैप्टर वाइज जो है Material दिया हुआ है। हम देख लेते हैं, इसके पीडीएफ को ओपन करके देख लेते हैं। हम यहाँ पे देख सकते हो आप ये सिंप्लीफाइड लर्निंग, हम इसमें चैप्टर नेम जो है फिजिकल वर्ल्ड एंड मेजरमेंट, ये सेकंड यूनिट एंड मेजरमेंट्स है, सेकंड चैप्टर है ये। इसमें देखिए सारा कुछ इंट्रोडक्शन दी गई है चैप्टर की, यानी कि बुक की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको इसमें से ही। हाँ, ये आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आप राइट साइड के थ्री जो डॉट्स है उसके साथ ही आपको एक डाउनलोड का जो है यहाँ पे ऑप्शन भी दिया हुआ है। आप डाउनलोड करके इसके पीडीएफ को चाहे इसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं या फिर आप डाउनलोड करके जो है अपना ऑनलाइन भी इसमें से पढ़ सकते हैं, क्योंकि इसमें सोल्यूशंस भी दिए गए हैं साथ में। चैप्टर की जो है एक्सप्लेनेशन के साथ साथ इसके सोल्यूशंस भी आपको दिए गए हैं। और मैं ट्राई करूंगा, अगर स्टूडेंट्स मेरे को कमेंट करते हैं इस वीडियो में, कमेंट करके कहते हैं कि इसको एक्सप्लेन कर, मतलब कि उनको इसके एक्सप्लेनेशन के लिए हेल्प चाहिए, तो मैं इन क्वेश्चंस के आंसर तो ऑलरेडी हमको दिए गए हैं, मतलब कि जैसे इनके सेक्शन बने, बने हुए हैं, तो इनको एक्सप्लेन मैं उसके लिए अलग वीडियो तैयार कर दूंगा अगर ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स मेरे को इसके कमेंट करके बताएंगे। मतलब कि जो आपके अभी टेस्ट होने हैं या फिर जो आपकी अभी Study शुरू हो रही है प्लस वन क्लास की, तो उसको मैं एक्सप्लेन कर सकता हूँ इसी Material से, मैं आपको समझा के उनके क्वेश्चंस आंसर जो है वो मैं समझा सकता हूँ, अगर आप कमेंट करके मेरे को ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स यहाँ पे ए, मतलब के कमेंट करते हैं इस वीडियो में। और आप इसके अलावा प्लस वन क्लास का जो ये हमने फिजिक्स का एक यूनिट चैप्टर खोला हुआ है। इसके अलावा अगर आप देखो केमिस्ट्री सोल्यूशन चैप्टर जो सेकंड चैप्टर है, इसका भी यहाँ पे पीडीएफ हमने ओपन कर लिया है अब, जो कि इसमें सभी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ के बारे में, सॉल्वेंट सॉल्यूट के बारे में डिटेल बताई हुई है। इवन के यहाँ पे आपको न्यूमेरिकल्स भी दिए होंगे जिनको सॉल्व किया होगा। अच्छा, ऐसा नहीं है कि जो ये मटेरियल दिया हुआ है ये सिर्फ आपके जो हाउस टेस्ट होंगे या वीकली टेस्ट होंगे सिर्फ उनके लिए हेल्पफुल होगा, ये आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम्स के लिए भी मटेरियल आपके लिए हेल्पफुल है, क्योंकि जो न्यू पुराने स्टूडेंट्स हैं जिनका भी ट्वेल्थ का भी रिजल्ट आया है, अगर आपको सीनियर से आप बात कर सकते हो तो उनसे आप पता कीजिए उनको जो क्वेश्चंस हैं या टॉपिक्स है वो उनको Punjab Educare की ऐप में जो मटेरियल पहले से दिया हुआ था उसी में से ही उनको पेपर आया था। हालांकि उनके दो दो बार हुए हैं, term one and term two. Term one में उनको एमसीक्यूज आए हैं और टर्म टू में जो उनको जो है सब्जेक्टिव टाइप आया, बट जो मटेरियल था वो सारा अवेलेबल था Punjab Educare ऐप में, जिसमें क्वेश्चंस, आंसर, एक्सरसाइजेस के सोल्यूशंस, और वही उनको फाइनल एग्जाम में देखने को मिला है। तो ये सिर्फ आपने हाउस टेस्ट या फिर स्कूल टेस्ट के लिए ही नहीं, आपके लिए बोर्ड एग्जाम्स के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल होगा ये जो मटेरियल आपको दिया गया है। अब आपके एक बार ही एग्ज़ाम होने हैं, फाइनल एग्ज़ाम जो मार्च में होंगे, तो तब तक आप इसमें से अच्छे से तैयारी कर सकते हो। और मैं आगे ट्राई करूंगा कि अगर कोई और सैम्पल पेपर हमारे पास आते हैं जो Punjab Educare की ऐप से आते रहते हैं, मतलब कि पंजाब बोर्ड की तरफ से प्रोवाइड करवाते रहते हैं, हमारे मेरे टेलीग्राम भी चैनल है, वहाँ पे स्टूडेंट शेयर करते रहते हैं या टीचर मेरे को भेज देते हैं, तो आप मेरा Telegram Channel भी ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ पे भी मैं इनके पीडीएफ्स प्रोवाइड करवा सकता हूँ। वैसे आप Punjab Educare ऐप आप सबके फ़ोन में होती है आजकल, जो स्टूडेंट्स हैं पंजाब बोर्ड के उनके ऐप होगी ये, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। और मेरे को कमेंट करके आपने बताना है ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स ने कि किनको इनके सोल्यूशंस को एक्सप्लेनेशन चाहिए, तो वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करके उनकी वीडियोस बना लूँगा, क्योंकि इसके बाद जो है हमारे पास अभी एग्ज़ाम्स जो है इस मंथ या टेस्ट हो सकते हैं, तो उसकी तैयारी के लिए हमारे पास टाइम है। अभी प्रॉपर शेड्यूल नहीं दिया है पंजाब बोर्ड की तरफ से, पर एक एक एस्टिमेट है कि इसी मंथ में आपके जो हैं वो टेस्ट होंगे, जो कि पिछला जो सिलेबस आपको मई मंथ तक करवाया गया है, एक अगर आपने वो सिलेबस वाली वीडियो भी नहीं देखी है तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे, दे देता हूं, जहां पे एक syllabus proper new session 2022-23 का एक सिलेबस पैटर्न बताया गया है, उसमें से आप देख देख सकते हो कि कौन-कौन से चैप्टर्स हैं जो आपको अब तक जो टेस्ट में आएंगे, जो आपके स्कूल में टेस्ट होंगे। तो okay students, all the best. आप मेरे साथ चैनल के साथ जुड़े रहिए, मेरे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको।